हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को जन्माष्टमी की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। फ्रेंड्स, आज हमने लड्डू गोपाल जी को छप्पन भोग लगाया है। इनमें से कुछ चीज़ें मैंने घर पर बनाई हैं और कुछ चीज़ें मैंने मंगवाई हैं। तो देखिए हमने छप्पन भोग में क्या-क्या समर्पित किया है। सबसे पहले हमने पीने के लिए लस्सी, दूध, मिल्क शेक और जलजीरा और पानी, ये ये सब हमने लड्डू गोपाल जी के पीने के लिए समर्पित किया है। इसके बाद ये एक दो फूल मैं लगा दूँगी क्योंकि गिर गए थे। इसके बाद मैंने माखन और मिश्री समर्पित किया है, तो माखन मिश्री का भोग आप जरूर लगाएँ। और उसके बाद ये है कढ़ी, तो यहाँ पर मैंने कढ़ी समर्पित की है। और इसके बाद ये है चावल, और ये बनाया है हमने ढोकला। और इसके बाद ये है आलू की सब्जी, आलू की सूखी सब्जी बनाई है हमने। ये आलू की कचौरी बनाई है और ये है पूरी। तो फ्रेंड्स, इस तरह से हमने लड्डू गोपाल जी को भोग समर्पित किया है। ये खीर बनाई है, ये मैंने घिया का हलवा बनाया है। और इसके बाद ये बनाई है धनिया पंजीरी, तो धनिया पंजीरी समर्पित कर देंगे हम। इसके बाद हमने ये मलाई ली है। और इसके बाद कुछ नाश्ते की चीज़ें हैं, तो ये आलू की नमकीन है, ये चिप्स हैं। और ये जो व्रत में नमकीन खाते हैं, मखाने, मूंगफली की नमकीन, ये वो वाली नमकीन है। और इसके बाद हम लोग लड्डू गोपाल जी को समर्पित करेंगे मेवे। तो मेवे में मैंने यहाँ पर किशमिश ली है और इसके बाद लिए हैं मैंने काजू, और फिर हम भोग लगाएँगे यहाँ पर बादाम का। तो ये मेवे समर्पित कर देंगे हम लड्डू गोपाल जी को। इसके बाद भोग में हमने यहाँ पर कुछ मिठाइयाँ ली हैं, तो ये केसर मिठाई है, ये हमने लिए हैं पेड़े। तो पेड़े दोनों तरह के पेड़े मैंने एक में ही रख दिए हैं। और ये धनिया बर्फी है, क्योंकि पेड़े की वैरायटी मैंने एक ही ली है। ये है गोला बर्फी है ये, और ये नारियल के लड्डू हैं। इसके बाद ये बादाम बर्फी है और ये गुलाब जामुन। इसके बाद हमने लिया है ये बर्फी, मावा बर्फी है ये। और इसके बाद ये काजू कतली। तो फ्रेंड्स, इसके बाद हमने लिया है रसगुल्ला। तो देखिए मैं इनको थोड़ा थोड़ा सा साइड में करके और ये रसगुल्ले का भोग यहाँ पर समर्पित करूँगी। और इसके साथ ही हम लोग घिया की बर्फी समर्पित करेंगे। तो ये घिया की बर्फी, मैंने घिया की बर्फी का भोग लगा दिया है। ये है ढोढा और ये है खजूर पाक, खजूर पाक की बर्फी है ये। इसके बाद ये पेठे का भोग लगा दिया है हमने। और ये केसर की बर्फी है, जो नारियल की बर्फी आती है, केसर नारियल बर्फी, वो है ये। और ये सिंपल बर्फी है। और इसके बाद हम भोग लगाएँगे गुंजिया का। तो यहाँ पर मैंने गुंजिया ली है, ये गुंजिया है, ये बालूशाही है। और इसके बाद ये ड्राई फ्रूट्स के लड्डू हैं। और इसके बाद ये हैं गोंद के लड्डू।
इसके साथ ही ये हमने लिया है मिल्क केक और ये है कलाकंद। फ्रेंड्स, छप्पन भोग में छप्पन चीज़ें समर्पित की जाती हैं और उसमें हमें ध्यान रखना होता है कि शुद्ध सात्विक भोजन होना चाहिए, प्याज लहसुन का उपयोग बिल्कुल भी नहीं करते हैं। तो ये पूरी छप्पन चीज़ें मैं समर्पित करूंगी। इसमें ये मौसमी है, संतरा है, सॉरी ये संतरा है, ये कीवी फ्रूट है। इसके बाद मैंने लिया है आलू बुखारा, तो देखिए आलू बुखारा समर्पित करेंगे हम। और इसके बाद मैंने लिए हैं अंगूर, तो ये रेड कलर के अंगूर हैं, ग्रीन कलर के अंगूर मुझे नहीं मिल पाए तो रेड कलर के अंगूर ले लिए थे मैंने। और इसके बाद मैंने लिया है मैंगो, आम ले लिया है। इसके बाद ये मौसमी है, तो मौसमी समर्पित कर देंगे हम। ये मैंने कॉर्न लिए हैं।
फ्रेंड्स, सभी चीजों में हम तुलसी का पत्ता जरूर डालेंगे।
इसके बाद मैंने लिया है अनार, तो मैं थोड़ा इसे साइड में करके अनार को यहाँ पर समर्पित करूंगी। तो ये सभी चीजें अब हम फ्रूट्स समर्पित कर रहे हैं। और इसके बाद ये मैंने लिया है एप्पल। इसके बाद ये है गवावा अमरूद, और इसके बाद ये खजूर है, तो खजूर का फल है ये, पहले जो बर्फियां थी वो भी खजूर की थी और ये फल है। और इसके बाद ये है बनाना। तो इस तरह से हमने ये छप्पन भोग लड्डू गोपाल जी को समर्पित किया है। तो ये थी वो छप्पन चीजें जो हमने लड्डू गोपाल जी को छप्पन भोग में समर्पित की हैं। सभी चीजें मैंने आपको एक एक करके दिखा दी हैं और उनके नाम भी बता दिए हैं। तो फ्रेंड्स, इस तरह से मैंने इस जन्माष्टमी को अपने लड्डू गोपाल जी को छप्पन भोग समर्पित किया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करना, और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल माय पैसिफिक वॉल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।